पता नहीं दुनिया भारत को क्या समझती है और जब न तब भारत को सलाह और धमकी देती रहती है, लेकिन भारत भी ठीक उसी तरह उन देशों को करारा जवाब देता है। पहले आपको अमेरिका की कहानी बताते हैं। जब अमेरिका ने पाकिस्तान को लड़ाकू विमान के लिए मदद की घोषणा की तो विदेश मंत्री जयशंकर ने भरी महफिल में अमेरिकी विदेश मंत्री को खरी खोटी सुनाते हुए कहा, हमें आप मूर्ख ना समझे। इसके साथ ही साथ भारत ने तेल वाले मामले पर कहा था कि हम तेल लेंगे, अगर अमेरिका हमारी आलोचना कर सकता है तो उसे जर्मनी और यूरोप के और देशों के बारे में क्या कहना है। इस बयान से दुनिया में तहलका मच गया और सब कहने लगे कि अमेरिका को भारत ने करारा जवाब दिया है। यही नहीं, भारत ने कई मामलों में रूस को भी झिड़की लगाई है। अगर आपको याद हो तो पता होगा कि कैसे रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान समरकंद में जब मोदी के सामने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन सामने आए तो पीएम ने जो कहा वो दुनिया देखती रह गई। इसके साथ ही साथ कई और मौके आए और गए और भारत ने सही और तार्किक बात कहकर शक्तिशाली देशों को चुप करा दिया। अब एक बार फिर रूस ने भारत पर आरोप लगाया, लेकिन भारत ने उसका मुंहतोड़ जवाब दिया है और कह दिया कि हमारे मामले में दखलंदाजी करने की जरूरत नहीं है। ताजा मामला जो सामने आया है उसे जानकर आप दंग रह जाएंगे। जी हां, भारत ने गुरुवार को रूस के उस दावे का जवाब दिया जिसमें कहा गया था कि नाटो भारत पर मॉस्को और बीजिंग विरोधी गठबंधन में शामिल होने का दबाव डाल रहा है। संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत की स्थायी प्रतिनिधि रुचिरा कंबोज ने इस दावे पर कहा कि भारत एक बड़ा देश है जो अपने दम पर खड़ा है और गौरवान्वित है, कोई भी इस पर दबाव नहीं डाल सकता। कंबोज ने कहा कि भारत की बहुआयामी स्वतंत्र नीति है, रूस के साथ हमारे महत्वपूर्ण संबंध हैं और जहां तक अमेरिका के साथ संबंधों की बात है तो ये एक व्यापक रणनीतिक साझेदारी है जो कभी भी इतनी मजबूत नहीं थी। जानकारी देते चले कि भारत ने सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता उस समय संभाली है जब वीटो के अधिकार वाले रूस द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण और उससे उपजे वैश्विक तनाव से वो असहाय हो चुका है। इसमें पश्चिमी देशों और रूस के साथ भारत का संबंध उपयोगी हो सकता है। गुरुवार को महीने भर के लिए सुरक्षा परिषद के कार्यक्रम में यूक्रेन मुद्दे को शामिल नहीं किया गया, लेकिन कंबोज ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि ये मुद्दा सामने आएगा। कंबोज ने आगे कहा कि भारत यूक्रेन को 12 मेडिकल कंसाइनमेंट और शैक्षणिक संस्थानों के निर्माण के लिए वित्तीय सहायता प्रदान कर रहा है। तो हम सब तरफ देख रहे हैं और सुन रहे हैं, फिर विचार करके काम कर रहे हैं। तो हमें कोई सिखाए नहीं कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना।
वहीं जैसे ही भारत ने रूस को सुनाया, दुनिया में हलचल मच गई और भारत की धाक की एक बार फिर चर्चा शुरू हो गई। अब देखना होगा कि आगे रूस क्या कहता है और क्या करता है, लेकिन जो भारत ने कहा वो सही है और सटीक है।